अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you. मैंने पहले एक वीडियो अपलोड की थी कि मैं mathematical mathematical economics by A Hamid shahid के लेक्चर्स आपके लिए अपलोड करूँगी। देन आज मैं आपको करवाऊँगी exercise 3.1 question number 1। Question number 1 की स्टेटमेंट इस तरह की है कि हमने क्यू, हमने हमारे पास डिमांड है Q D is equal 24 minus two P and Q S is equal minus five plus seven P. ये हमारे पास डिमांड की इक्वेशन है और ये हमारे पास सप्लाई की इक्वेशन है। जब हम किसी चीज़ की डिमांड करते हैं तो उसकी क्या हो जाए, डिमांड क्या होती है, देखिए जिस तरह जिस तरह के कोई भी चीज़ सस्ती हो जाए, जैसे कि पिछले यानी कि दिनों में, पिछले सालों में दूध के डब्बे सस्ते हो गए थे, तो उनकी डिमांड ज़्यादा हो गई थी क्योंकि उनकी प्राइस कम हो गई थी, उनकी प्राइस कम हो गई थी तो उनकी डिमांड क्या हो, उनकी डिमांड क्या हो गई थी, ज़्यादा हो गई थी। अगर उनकी प्राइस ज़्यादा होती तो उनकी डिमांड क्या हो जानी थी, कम हो जानी थी। जब प्राइस कम होती है तो लोग ज़्यादा चीज़ खरीदती हैं, जब प्राइस ज़्यादा हो जाती है तो लोग डिमांड कम करते हैं। लेकिन जब प्राइस ज़्यादा हो जाए तो सिर्फ वही लोग खरीदते हैं जिनकी परचेजिंग पावर ज़्यादा होती है। अब जी जब किसी चीज़ की सप्लाई ज़्यादा होती है तो उसकी प्राइस भी ज़्यादा होती है, और जब किसी चीज़ की प्राइस कम कर दें तो उसकी सप्लाई भी कम हो जाती है। अब हम इनको सोल्व करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, market at equilibrium, market at equilibrium, market at equilibrium Q D is equal है क्यू एस। अब हम दोनों इक्वेशंस को इक्वल करेंगे। Twenty four minus two P is equal minus seven five plus seven P, ये minus seven plus seven P. अब ये क्या हो जाएगा, अब ए, तो ये ट्वेंटी फोर, अब ये होगा, ओ, ये होगा टू पी, ये वाला प्लस का सेवन है, जब इधर आएगा तो माइनस का सेवन हो जाएगा, सेवन पी इज इक्वल ये, ए, ये माइनस फाइव है। अब ये प्लस जिस वैल्यू के साथ कुछ नहीं साइन, जिस रकम के साथ कुछ नहीं होता उसके साथ जमा आता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जब ये जमा का है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का, तो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ, यहाँ पे आ जाएगा, हाँ जी, ये माइनस जो है, ये वाला माइनस ये यहाँ पे भी आएगा, ये माइनस के साथ है, ये यहाँ पे भी आएगा, और ये प्लस का था यहाँ, यहाँ पे आके ये माइनस का, माइनस का हो गया, तो ये हो जाएगा minus nine P is equal minus twenty nine, तो P is equal minus twenty nine over minus nine, minus minus को देगा कैंसिल, तो पी आ जाएगा P is equal twenty nine by nine. हम इसको कैलकुलेटर से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा थ्री पॉइंट टू।
अब हम इस पी की वैल्यू जो प्राइस हमारी आई है इसको हम डिमांड की इक्वेशन में पुट करेंगे और देन हम इसको हम सप्लाई की इक्वेशन में भी पुट करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको कह देंगे कि हम इसको कहेंगे कि ये हमारी इक्वेशन नंबर वन है और इसको हम कहेंगे कि ये हमारी इक्वेशन नंबर टू है। हाँ, हम इसको इक्वेशन नंबर वन में पुट करते हैं। प्राइस की क्या वैल्यू आई है? प्राइस की वैल्यू आई है थ्री पॉइंट टू। अब हम इसको डिमांड की इक्वेशन में पुट करते हैं, Q D is equal twenty four minus two P. तो Q D is equal twenty four minus two, price की वैल्यू क्या थी थ्री पॉइंट टू, उसमें पुट कर देंगे। Q D is equal twenty four minus six point four, तो क्यू डी हमारे पास आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट सिक्स। अब सप्लाई की सप्लाई की इक्वेशन क्या आती है? सप्लाई की इक्वेशन में पुट करेंगे इक्वेशन नंबर टू में Q S is equal minus seven plus minus five plus seven P, तो Q S is equal minus five plus seven P में पुट करेंगे थ्री पॉइंट टू, तो Q S is equal minus five minus five minus five plus, अब सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री पॉइंट टू के साथ, सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे हम यहाँ पे थ्री पॉइंट टू के साथ। तो इसको सोल्व कर लीजिएगा, पहले सेवन को मल्टीप्लाई कीजिएगा थ्री पॉइंट टू के साथ, जो आंसर आएगा उसको फाइव में से माइनस कीजिएगा तो हमारा आंसर आ जाएगा सेवनटीन पॉइंट सिक्स। जब डिमांड की और सप्लाई की वैल्यूज़ वैल्यूज़ जब सेम हो तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा जो आंसर है जो हमने सवाल किया है वो ठीक होगा। तो अब आप ये देखें कि इसकी वैल्यूज़ भी करेक्ट सेम है और इसकी वैल्यू भी सेम है, तो यानी कि ये हमारा क्वेश्चन ठीक है। और अब मैं आपको करवाती हूँ question number two. Question number two में डिमांड है fifty one, fifty one minus three P और हमारे पास सप्लाई है सिक्स पी माइनस टेन। अब हम क्या करेंगे, हम इसको कहेंगे इक्वेशन नंबर वन और इसको कहेंगे इक्वेशन नंबर टू। अब मार्केट एट इक्विलिब्रियम है, आप लोग लिख लीजिएगा। तो क्यू डी इज इक्वल क्या हो जाएगा, क्यू एस के हो जाएगा। तो क्यू डी क्यू डी क्या था, fifty one minus three P is equal six P minus ten. तो अब क्या होगा कि फिफ्टी वन है, ये माइनस का टेन है, जब इधर आ जाएगा तो ये प्लस का टेन हो जाएगा। उसके बाद सिक्स पी यहाँ पे मौजूद मौजूद है, ये माइनस का यहाँ पे आके ये प्लस का थ्री पी हो जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा six P sixty one is equal nine P, तो P is equal sixty one one nine, तो पी हमारे पास आ जाएगा सिक्स पॉइंट सेवन एट, हमारे पास प्राइस की वैल्यू आ गई। अब हम इसको इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में पुट करते हैं डिमांड और सप्लाई की इक्वेशन में। तो क्यू डी इज इक्वल है fifty one minus three six point seven eight, six point seven eight को आपने मल्टीप्लाई करना है थ्री के साथ, जो वैल्यू आएगी उसको आपने फिफ्टी वन से माइनस करना है तो आ जाएगा थ्री पॉइंट सेवन। और सप्लाई में पुट करेंगे is equal six.
पी की वैल्यू पुट करते हैं six point seven eight minus ten. तो आपने सिक्स को मल्टीप्लाई करना है सिक्स पॉइंट सेवन एट से, जो आंसर आएगा उसमें से टेन माइनस करना है तो आ जाएगा थर्टी पॉइंट सेवन। तो जब हमारी सप्लाई की और हमारी डिमांड हमारी डिमांड की और हमारी सप्लाई की वैल्यू जब सेम होती हैं तो देन हमारा आंसर ठीक होता है। तो हम हम कहेंगे thus price price is equal six point seven eight and quantity जो थी हमारी वो किसके इक्वल थी? थ्री पॉइंट सेवेंटी के इक्वल थी। ये देन आप लोगों का, ये जो है आप लोगों का आंसर आ गया है।